क्या परमानेंट डिलीटेड फ़ाइल को रिकवर किया जा सकता है विंडोज़ में? ये एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है और लोगों को बहुत ही कंफ्यूजन है इसमें। तो क्या ऐसा होता है या नहीं होता है? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप और आपका स्वागत है मेरे चैनल Techno Puraan में। अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियोस यूजफुल है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। दोस्तों, बहुत ही कंफ्यूजन है कि क्या परमानेंट डिलीटेड डेटा रिकवर हो सकता है कि नहीं। तो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हाँ, रिकवर्ड हो सकता है आपके हार्ड डिस्क, सॉलिड डिस्क या पेन ड्राइव से, अगर T R I M technology enabled नहीं है तो। वैसे T R I M technology mostly new S S D में होता है, तो पुराने जितने भी हार्ड डिस्क हो या फिर पेन ड्राइव हो, सभी से डेटा रिकवर्ड किया जा सकता है। अब ये पॉसिबल कैसे है और टी आर I am में क्या होता है? तो बेसिकली जब भी हम कोई फाइल परमानेंटली डिलीट करते हैं हार्ड डिस्क से, तो बस एक मैसेज जाता है विंडोज के पास कि that particular sector is available for use. मतलब कि डेटा परमानेंटली डिलीट नहीं होता है, बस विंडोज के पास एक मैसेज जाता है कि वो सेक्टर फ्री है यूज करने के लिए। लेकिन टी आर I am में क्या होता है कि जब भी आप कुछ डिलीट करते हो परमानेंटली, तो विंडोज एस एस डी को इंस्ट्रक्शन भेजता है, तब एस एस डी यानी कि सॉलिड स्टेट ड्राइव उस फाइल का जो कंटेंट है उसको परमानेंटली डिलीट कर देता है, ताकि एस एस डी का सुपर फास्ट स्पीड मेंटेन रह सके। दिमाग में हमेशा ये रखिएगा कि इन केस अगर गलती से कोई इंपॉर्टेंट फाइल आपका डिलीट हो जाता है किसी फोल्डर से या फिर कोई ड्राइव से, तो ओवरराइट ना करें, पहले आप उसको रिकवर करें, उसके बाद कोई नया फाइल वहां पे रखें। तो आइए मैं कुछ एग्जांपल्स आपको करके दिखाता हूं। मैं जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूं उसका नाम है iCare Data Recovery. इसका प्रो वर्जन भी आता है एंड, uh, free वर्जन भी आता है। प्रो वर्जन में, uh, इसका जो है एक जीबी तक डेटा आप रिकवर कर सकते हो। uh, चलिए तो सबसे पहले मैं प्रो वर्जन को यूज करता हूं और डबल क्लिक करके इसको मैं इंस्टॉल करता हूं। उसके बाद सिंपली फॉलो द इंस्ट्रक्शंस। मैंने एक पेन ड्राइव लिया है सैंडिस्क का और, uh, I try to copy all kinds of daily use file format, जैसे कि जेपीजी होता है, M P three, M P four, Word हो गया, एक्सेल हो गया, एटसेट्रा। एंड फिर, uh, मैंने जितना भी फाइल्स है उसको शिफ्ट प्लस डिलीट दबा करके परमानेंटली डिलीट कर दिया है। नाउ एप्लीकेशन को यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। Just open, select the drive you want to scan for recovery, फिर आपको जो है give the place to save the recovered file. ध्यान आपको बस ये रखना है कि, अ, जहां से आप रिकवर कर रहे हैं ना, वहीं पे आप रिकवरी फाइल को स्टोर करने के लिए ना दे दे। मतलब कि मान लीजिए कोई, अ, पेन ड्राइव है या फिर कोई पर्टिकुलर ड्राइव है जिसको आप रिकवर कर रहे हैं, ठीक है, अब उसी में आप, अ, फिर से फाइल रिकवर्ड रख रहे हैं, तो ये, ये ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है। So this is how it's done. अब मैं एक बार और iCare Data Recovery का free वर्जन यूज करके दिखाता हूं कि ये काम करता है या नहीं।
होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जितने भी पॉपुलर रिकवरी सॉफ्टवेयर है उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके जरूर पूछें। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।